हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee में। सो गाइस, आज के हमारे इस वीडियो में ना आप लोगों को पता है कि C S I R S O और A S O का जो पेपर वन पेपर टू यानी कि स्टेज वन जो पेपर हुआ था उसका रिजल्ट आ चुका है और बच्चों का यहाँ पे नाम आ चुका है। आठ हजार आठ सौ अस्सी बच्चों को शायद उन्होंने पास किया है स्टेज टू के लिए। अब ये बच्चे स्टेज टू देंगे, समझ में आ गया आप लोगों को, ठीक है, स्टेज टू देंगे अब ये बच्चे, जिसमें उनका डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा यानी कि लिखने वाला पेपर होगा। तो इन सभी से रिलेटेड मैं आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं कि भाई पेपर कहां पे होगा, पेपर का सिलेबस क्या है, पेपर में कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे और पेपर की तैयारी आप कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे अब हम लोग आराम से, और फिर मैं आपको लास्ट में अपना कॉन्टैक्ट भी बता दूंगा कि आप लोग मुझसे कैसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। कई बच्चों को फिर भी क्वेश्चन रहता है, लेकिन ज्यादा मतलब कई बच्चे बहुत ज्यादा ही पूछ लेते हैं कि सर एक एक वर्ड, तो वो वैसा नहीं हो पाता है, लेकिन अगर कोई जेन्युइन कंसर्न है तो मैं जवाब दे देता हूँ। देखो यहाँ पे ये एग्जाम डेट जब आई थी तो मैंने बच्चों से पूछा था आपका एग्जाम कब है, तो एक भी दिन यहाँ पर कहीं पे ब्रेक नहीं था। पांच फरवरी से लेकर पेपर स्टार्ट हुआ था और अट्ठाईस फरवरी तक, ओ, बीस फरवरी तक था। पांच फरवरी से पेपर स्टार्ट होता है और बीस फरवरी को था। मेरा खुद का चौदह फरवरी को था, वैलेंटाइन डे में था मेरा पेपर, हालांकि ऐसा कुछ है नहीं हमारी लाइफ में। तो ये पंद्रह हो गया और समझ में आ गया आपको, इतने दिनों तक आपका पेपर चला है। तो सोलह दिन आपका पेपर चला था भाई, ठीक है, सोलह दिन आपका पेपर चला है। सोलह के सोलह पेपर्स का कंपाइलेशन मैं कर रहा हूं, paper one and paper two का। जो जिन बच्चों ने डाउनलोड कर लिया वो मुझे सेंड कर दो। जो बच्चे मुझे सेंड करेंगे मैं उनको वापस पूरा का पूरा जो हमारा ये कंपाइलेशन है पूरा का पूरा उनको सेंड करूंगा, क्योंकि बाकी बच्चे सेंड नहीं कर रहे हैं तो उनको नहीं कर पाऊंगा फिर मैं। अब देख लो यहाँ पे बात करते हैं। पहली बात तो एस ओ और ए एस ओ में वैकेंसी कितनी थी, ये होता है सेक्शन ऑफिसर, ओके। इसकी वैकेंसी जो थी वो थी टोटल पोस्ट कितनी थी यहाँ पे सेवेंटी सिक्स, समझ में आ गया। इसमें तैंतीस साल भी मांगा गया था, तो इसलिए बहुत ज्यादा लोगों ने इसको फॉर्म भरा था। और ए एस ओ में आपकी तीन सौ अड़सठ पोस्ट थी, तो सम समथिंग साढ़े चार सौ पोस्ट थी इसकी, ओके। दोनों में आपको ग्रेजुएशन मांगा था, दोनों में आपका तैंतीस साल मांगा था। और ये आपका ये ग्रुप बी की सर्विस थी, ये लेवल एट था, ये लेवल सेवन था। और लेवल सेवन एट बहुत बड़ी तनख्वाह होती है यार, मतलब लेवल एट की मतलब आप मान लो कि मतलब बहुत बढ़िया है, ठीक है। टेन ट्वेल्व तो I S की होती है। तो सेवेंटी सिक्स पोस्ट है सेक्शन ऑफिसर की जिसमें इंटरव्यू है, और तीन सौ अड़सठ पोस्ट है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की जिसमें सिर्फ टाइपिंग है, इंटरव्यू नहीं है। अभी आपको आगे बताता हूं। अब देखो यहाँ पे आगे ये आपका हो चुका है, ये आपका हो चुका है, इन दोनों में जो बच्चों पास हुए थे उन सबका नाम आ चुका है कि ये आपका नाम है। और अब आप ये दोगे, अब आप ये दोगे, ये और ये बात की बात है, ठीक है। अब आप ये देंगे पेपर थ्री, चाहे आप एस ओ हो, चाहे आपने ए एस ओ भरा हो, चाहे आपने दोनों में से एक भरा हो या दोनों भरा हो, ओके, आप सभी के लिए कंपलसरी है, किसी को भी नहीं छोड़ना है। पेपर थ्री सबके लिए कंपलसरी, पेपर थ्री होगा पेपर थ्री का रिजल्ट आएगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा, या फिर जिसका इंटरव्यू होना है एस ओ वाले को इंटरव्यू होगा और ए एस ओ वालों का यहाँ पे सी पी टी यानी कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, यानी कि टाइपिंग होगी। समझ में आ गया? लेकिन ये पेपर सबके लिए कंपलसरी है, चाहे आप एस ओ ए एस ओ। समझ में आ गया? इंग्लिश हिंदी में आपको लैंग्वेज चूज करनी पड़ेगी, इंग्लिश या फिर हिंदी, वो आपका पेपर आपको उसी हिसाब से मिलेगा। क्वेश्चन सेम होगा, कोई दिक्कत नहीं, जैसे ऐसे यहाँ पर है तो यही आपका हिंदी में आ जाएगा, वही आपका इंग्लिश में आ जाएगा। ओके, प्रेसी है आपका, प्रेसी होता है आपको एक पैराग्राफ दे दिया, आपको उसे शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। तीसरा है आपका एप्लीकेशन राइटिंग, एप्लीकेशन लिखना है कोई। अब ये आपका डेढ़ सौ नंबर का है, आपका पहला पेपर था साढ़े तीन सौ का, समझ में आ गया। अब आपका है डेढ़ सौ नंबर का, तो ये आपका अभी रिजल्ट आ चुका है, बच्चों ने अभी ये क्लियर करा है, अब वो ये क्लियर करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, पांच सौ नंबर का। अब रिजल्ट आएगा दोबारा से, अब रिजल्ट आएगा दोबारा से, समझ में आ गया। ये करने के बाद रिजल्ट दोबारा आएगा, उसके बाद जिन बच्चों का इंटरव्यू में नाम है इंटरव्यू में आएगा, जिन बच्चों का सी पी टी में नाम है सी पी टी में आएगा, जिन बच्चों ने दोनों भरा था, मान लो उन्होंने दोनों में आया तो उनका दोनों में नाम आएगा, अदरवाइज जिनका एक है नाम, मतलब जिनका जिन्होंने एक ही पोस्ट भरा था तो उनका उसके हिसाब से नाम आएगा, नहीं मेरिट में आया तो नहीं आ पाएगा। ओके, तो ये समझ में आ गया आपको, ये हो गया पांच सौ नंबर से दोबारा मेरिट लगेगी। ओके, फिलहाल आपका ये आपका क्लियर करा है आप लोगों ने, फिलहाल आप लोगों ने ये क्लियर करा है, तो अब आपका ये होना है, ठीक है। और ये होना है तो आपका दो घंटे का है, एक सौ बीस मिनट का है, एक सौ पचास नंबर का है। कितने क्वेश्चन आएंगे, कैसे कैसे क्वेश्चन आएंगे बता देता हूं। लिखने वाला पेपर है, ये कहीं से भी गिवन नहीं है, ये कहीं से भी गिवन नहीं है कि पेपर ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। मुझे ऐसा लगता है कि पेपर ऑनलाइन ही होगा, क्योंकि पेपर वन इसका ऑनलाइन था, तो पेपर टू में भी देखो आई बी एस आई में पहला पेपर ऑनलाइन था, लेकिन डिस्क्रिप्टिव पेपर उनका ऑफलाइन होता है, तो मे बी इसके भी चांसेस हो ऑफलाइन होने के, तो ऐसा कुछ कह नहीं सकते, कोई कह रहा है तो फिर वो बेवकूफ बना रहा है, ठीक है। सेक्शन ऑफिसर की मेरिट कैसे लगेगी, ध्यान दो। आपका पहला पेपर, दूसरा पेपर, ठीक है, ये पेपर वन पेपर टू हो गया। इसको क्लियर करने के बाद आपको पेपर थ्री में बुलाया है। अब पेपर थ्री का मतलब स्टेज टू, जो आप लिखने वाला पेपर आप दोगे, ये आपका होगा डिस्क्रिप्टिव पेपर। इसके होने के बाद आपका हंड्रेड नंबर का इंटरव्यू होगा, पांच सौ यही हो गया आपके, प्लस सौ ये छह सौ, आपकी टोटल मेरिट कितने में से लगेगी, छह सौ में से लगेगी। यहाँ पे दिख रहा है आपको एस ओ और एस ओ में से। ये लास्ट का प्रोसीजर जब आप सेलेक्ट हो जाओगे डी बी से पहले का प्रोसीजर है। अभी आपका प्रोसीजर क्या है, अभी आपका साढ़े तीन सौ वाला क्लियर हो गया है, अब आपका डेढ़ सौ वाला है। ओके, ये वाला आपको क्लियर करना है, ये सभी के लिए एस ओ ए एस ओ दोनों के लिए है, दोनों को देना है, ठीक है। ये वाला आप लोग को क्लियर करना है, उसके बाद का प्रोसेस मैं आपको आगे बता दूंगा। ओके, तो ये सारे मार्क्स जुड़ेंगे, ये मार्क्स भी जुड़ेंगे आपके, ये मार्क्स भी जुड़ेंगे, इंटरव्यू के मार्क्स भी जुड़ेंगे। बस जो आपका क्या है एस ए एस ओ है उसमें इंटरव्यू नहीं है, उसमें सी पी टी है वो क्वालिफाई है, उसके कोई मार्क्स नहीं है। सी जो आपका ए एस ओ है उसकी मेरिट पांच सौ में से लगेगी, और आपका जो एस ओ है उसमें इंटरव्यू जुड़ गया सौ नंबर का, तो उसकी मेरिट छह सौ में से लगेगी। बस ये फर्क है, बाकी कोई फर्क नहीं है। ओके, ए एस ओ को टाइपिंग टेस्ट देना, वो क्वालिफाई है।
एएसओ का मैंने आपको बता दिया पांच सौ में से होगा, और एसओ का यहाँ पर क्या होगा, छह सौ में से होगा। आपका पेपर कैसा आएगा, ठीक है, पेपर कैसा आएगा आपका, यहाँ पे देखो ए ऐसे राइटिंग आएगा आपका दो, ठीक है, दो आएंगे तो पचास पचास के दो आएंगे भाई, ओके, पचास पचास के दो आएंगे। अब दो क्वेश्चन है तो हंड्रेड मार्क्स का, तो कैसे करो डिवाइड, मुझे तो नहीं पता कितने कितने नंबर का है, लेकिन भाई मुझे तो इतना ही पता है डिवाइड करोगे तो पचास पचास के दो आएंगे, ठीक है। एक आएगा आपका करंट अफेयर से रिलेटेड, एक आएगा आपका स्टैटिक, यानी कि जो भी आपसे पूछ लेंगे, जैसे development in rural area, scientific से पूछ लेंगे। अब आ, ये जो आपको सी एस I R है वो तो साइंटिफिक से ही है, तो आपका इंडस्ट्रियल से पूछ लेंगे, करंट से रिलेटेड होगा वो आपका अलग होगा। प्रेसी राइटिंग ये किसी भी चीज से आ सकता है, और ये तीस नंबर का तो बहुत बड़ा आएगा पैसेज भाई, तीस नंबर के पैसेज कम से कम आप मान के चलो चार सौ वर्ड के होते हैं, तीस नंबर का कम से कम चार सौ वर्ड का हो, होगा ही होगा। ये आप मुझसे लिख के ले लो। पहले मैं छोटे छोटे I B S में दस नंबर का आता है तो वहां पे छोटा पैसेज आता है, मतलब उसका भी बहुत लंबा आता है, तो ये प्रेसी बहुत बड़ा आने वाला है आपका। लेटर राइटिंग ये आपके लिए इजी रहेगा, यहाँ पर बीस में से पंद्रह नंबर ले ही आओगे। अब लेटर आपका फॉर्मल ही आएगा, इनफॉर्मल तो भाई नहीं लिखने के लिए देंगे ना, इनफॉर्मल तो गवर्नमेंट में यूज ही नहीं है, फॉर्मल ही लिखने के लिए देंगे आपको, ठीक है। इनफॉर्मल फॉर्मल आप जो भी होता है, जो गवर्नमेंट में यूज होता है वो आपका लिखने के लिए देंगे। हालांकि इसकी पढ़ाई हम लोग स्टार्ट कर देंगे, इसके नोट्स बनाने स्टार्ट कर देंगे धीरे धीरे, आपको मैं यहाँ पे भेजता रहूंगा डेली डेली। ये आपको करना है भाई ऐसे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सौ नंबर का तो यही है, कम से कम पच्चीस पच्चीस तो ले आना दोनों में, ठीक है, इसमें से पंद्रह ले आना और इसमें से पंद्रह ले आना, तो पंद्रह पंद्रह तीस और पचास अस्सी, अस्सी आपके नॉर्मल नंबर है जो आ सकते हैं। डेढ़ सौ में से अब आपकी मर्जी है भाई एक सौ चालीस ले आओ, चीटिंग करने वालों ने तो यहाँ पर तीन सौ उन्नीस नंबर लेके आके था भाई एक बंदा साढ़े तीन सौ में से, ठीक है। अब वो उनकी बात अलग है भाई, जो वो भी देख रहे होंगे वीडियो जिन जिन्होंने चीटिंग करी है, मुझे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी से, ठीक है भाई, करो या ना करो मैं कुछ थोड़ी ना कर पाऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये हो गया आपको प्रेसी राइटिंग, एक बड़ा सा पैराग्राफ लिखा होगा, आपको उसे शॉर्ट फॉर्म में लिखना है, टाइटल नहीं लिखना प्रेसी में, ठीक है, और ऐसे लिखते हुए जाना। ऐसे हो गया आपका, ऐसे आपका एक करंट से होगा या फिर एक स्टैटिक से होगा, ऐसे हो सकता है। और आपका पेपर कब है भाई, सात जुलाई है ना, पता है ना सबको कि ये भी नहीं पता है, सात जुलाई पेपर है आपका, वो आ, पेपर थ्री डिस्क्रिप्टिव पेपर जो है आपका स्टेज टू का सात जुलाई है। ये पता पता होगा कि नहीं पता होगा मुझे नहीं पता, लेकिन मैं भी पता होना चाहिए। सात जुलाई है, एक महीना भी नहीं रहा आपके पास, क्या करोगे अब आप, ठीक है। आपका एग्जाम सेंटर याद रखो बस इन्हीं जगह पे होगा, बेंगलुरु, चंडीगढ़, दिल्ली, कलकत्ता, पुणे, गुवाहाटी, भोपाल, चेन्नई, हैदराबाद, लखनऊ, जमशेदपुर, बस याद रखो, इनके अलावा कहीं और सेंटर नहीं पड़ने वाला। तो भाई यही पड़ेगा, ये चीज ध्यान दे लेना आप लोग। अब आया भाई बात ऑनलाइन कोर्स की, आपकी हेल्प कैसे करोगे। देखो मैं ये नहीं बोलता ऑनलाइन कोर्स लो, ये जबरदस्ती लो, नहीं, हमारे द्वारा कॉल भी नहीं होती, मैसेज भी नहीं होता। बच्चे मुझे क्वेश्चन पूछ रहे थे, मैं कभी ये नहीं पूछता आप पेड हो या अनपेड हो, मुझे तो जो इतना टाइम ही नहीं है कि किसी से पूछो कि आप पेड हो अनपेड हो, ठीक है।
आपकी मर्जी, आप लो या ना लो, लिंक नीचे है, आप जाओ। हमारे द्वारा कॉल भी नहीं करी जाती है, मैसेज भी नहीं करते, ठीक है। आपको डायरेक्ट जाके खुद लेना है। बस मेंटरशिप का फायदा ये होता है कि आपको आपके साथ कोई खड़ा होता है जो आपको बताता रहता है। अभी मेरे साथ जो बच्चे आई बी एस आई में ना, भाई साहब वो क्या क्या नहीं पूछते, आप बताओ क्या क्या नहीं पूछते। मैं पेन कौन सा यूज करूं, ब्लू या ब्लैक? अगर आपके पास कोई भी नहीं होगा, आपके मन में कोई प्रश्न है, आप किससे पूछोगे बताओ? कमेंट में लिख लोगे यूट्यूब के, कितनों के कमेंट का जवाब आ जाता है बताओ? डेढ़ डेढ़ सौ को मेरे कमेंट होते हैं, हर किसी का जवाब नहीं दे पाता। कमेंट में यहाँ पे मतलब जो आई बी वो टेलीग्राम का होता है, वहां पे मैसेज आता है, सर ब्लू पेन यूज करूं, सर ब्लैक पेन यूज करूं, सर टाइटल लिखो, सर नहीं लिखो, सर एपोस्ट्रोफी एस लगाऊं या नहीं लगाऊं, सर मैं पेंसिल ले आ सकता हूं, सर मैं रबर ले आ सकता हूं, सर मैं स्केल, मतलब खुद सोचो तुम, अगर तुम्हें इतने मैसेज आएंगे एक दिन में पांच सौ छह सौ जिसमें तुम, जिसे तुम्हें रिप्लाई करना है, तुम्हें क्या होगा, ठीक है। एक तरीके से ये होता है कि आपके साथ कोई खड़ा हुआ होता है तो आपको लगता है कि चलो ठीक है यार कोई खड़ा हुआ है तो थोड़ा चांसेस ज्यादा बढ़ जाता है इंसान के। मैं ये नहीं बोलता हूँ कि भाई ये जो बंदा है फर्स्ट आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है भाई, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। आपकी मर्जी है, आपका कॉल है, कोई दिक्कत नहीं, कोई आपको फोर्स नहीं कर रहा है, लेना है लो वरना मत लो, आपकी मर्जी है, लेकिन आपके बेहतर के लिए है ये सब चीजें, ठीक है। नुकसान कभी नहीं होता किसी से जिंदगी में। अगर मान लो इन सब चीजों से नुकसान हो गया ना लाइफ में, तो मैं यहाँ आना ही छोड़ दूंगा। अगर इन चीजों से नुकसान हो गया, आपकी आपकी लाइव क्लास जो होगी उससे नुकसान हो रहा है आपको, कोर्स कंटेंट जो आपको दिया जाए उससे नुकसान हो रहा है आपको, ठीक है, डिस्कशन ग्रुप में आपको नुकसान हो रहा है, ऐसे चेकिंग में अगर आपका नुकसान हो रहा है, इंग्लिश हिंदी जो आपको दिया जा रहा है कंटेंट वो उसमें नुकसान हो रहा है, तो फिर बेकार है यहाँ पे आना। नुकसान कभी किसी चीज से नहीं होता। आप बुक लेके पढ़ लो, क्या दिक्कत है, बाजार से लाओ बुक, बुक पढ़ लो, ऐसे की बुक से पढ़ो, कोई नुकसान होता है किसी चीज से एक्स्ट्रा करने से? नहीं करने से नुकसान होता है। और मैं ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि लो ही लो, आपकी जो मर्जी आप वो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो ये है आपका, मैं आपको बता रहा हूं क्या क्या मिल जाएगा इसमें जो आपके फायदे के लिए होगा, ठीक है। पचास ऐसे, ठीक है, पचास जो आपका प्रेसी है, ठीक है, और जो आपका क्या है लेटर राइटिंग, लेटर राइटिंग की बुक पूरी की पूरी जो आपकी होगी, जो सारे के सारे लेटर्स होंगे वो आपको सारा मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है। ये आपका पीडीएफ नोट्स है जो कि आपको पीडीएफ नोट्स में मिलेंगे, ठीक है। समझ में आ गया? तो ये आपको पूरा का पूरा समझ में आया जो मैंने आपको बताया कि भाई ये जो पेपर है ये सबको देना है, चाहे आप एसओ के हो चाहे आप एएसओ के हो, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि आप सिर्फ एएसओ के हो, ये आपका सबको देना है। दो एसे राइटिंग है, एक प्रेसी है और एक लेटर एप्लीकेशन है, बीस नंबर का, ये तीस नंबर का, ये सौ नंबर का है। ये चीज आप लोग ध्यान देना। और इसके बाद की बात है, बात अभी इंटरव्यू होगा, सीपीटी होगा, बाद की बात है, अभी सिर्फ ये समझो। और हाँ, सारे के सारे एग्जाम के, अब ये मत समझना कि पहला वाला क्वालिफाई था, उसके मार्क्स साढ़े तीन सौ वाले के भी जुड़ेंगे, जितने अभी आए आपके दो सौ, दो सौ, दो सौ पचास, दो सौ साठ समथिंग वो जुड़ेंगे। ये मार्क्स जो लगाओ ये भी जुड़ेंगे, सबकी मिलाकर मेरिट बनेगी। तो ये आपका फायदा है कि अब आप डेढ़ सौ वाले में से अच्छे नंबर लाओ अगर आपके पहले वाले में कम थे, और सिलेक्शन ले जाओ अपना, ठीक है। समझ में आ गया? तो I hope समझ में आ गया होगा आप लोगों का। फिर भी कोई कमेंट है तो ध्यान रखो, मुझे कांटेक्ट कर सकते हो आप। इतना ज्यादा मतलब बहुत ज्यादा क्वेश्चंस मत पूछना, जितना जेन्युइन क्वेश्चन होगा मैं जल्दी रिप्लाई करूंगा। विक्रम सर जी के, ये मेरी टेलीग्राम की आईडी है, पर्सनल आईडी है, ठीक है, मेरी पर्सनल आईडी है खुद की, ओके। मुझे पर्सनली मैसेज कर पाओगे, ये मेरी आईडी है, मैसेज कर लेना और मैं जवाब दे दूंगा आपका। कई कबार थोड़ा लेट हो जाता है तो उसके लिए क्षमा करें, ओके। और यही सब है बस, ठीक है। और धीरे धीरे मैं वीडियोस लाता रहूंगा, क्या क्या करना है, कैसे कैसे करना है। बाकी लिंक नीचे है, आप जाके टेलीग्राम चैनल का लिंक भी नीचे जाके आप अच्छे से देख सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।